सब्सक्राइब करें श्री चिन्मयानंद पापुजी के यूटूब चैनल को और हमारे वीडियोज को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकान को दबाना न भूलें सिया मोरी छोटी सिद्धुखे जाई और निकर भूलें शिया मोरी छोटी सिया मोरी छोटी लली मोरी छोटी सिया मोरी छोटी लली मोरी छोटी सिया मोरी छोटी लली मोरी छोटी दैयोता निक रघुवी इशोरी मोरी छोटी सी सिया मोरी छोटी लली मोरी छोटी दैयोता निक रघुवी इशोरी मोरी छोटी सी सिया मोरी छोटी लली मोरी छोटी दैयोता निक रघुवी इशोरी मोरी छोटी सी किसी ने जनक जी को कहा कि महाराज आप इनको जुगा दो ना जनक जी ने कहा कि नहीं मैं तो वैसे भी निशब्द हो गया हूँ इन्होंने मेरी लाज रख ली में इनको भला क्या बोली किसी ने विश्वामित्र जी को कहा कि महाराज आपके तो चेले हैं आपको हो न जुग दाए विश्वामित्र जी ने कहा कि देखो भई दुनुष तुडवाना था वो तो मैंने किसी तरह तुडवा दिया बाकि अब बच्चों के बीच में मैं नहीं पढ़ने वाला अब यह लोग आपस में समदे विश्वामित्र जी आँक बंद करके माला लेकर बैड़के और बीच बीच में आखे खोल कर देखते भी हैं कि माला पहनाया की नहीं किसी से भी न जुके तब सियाजू ने लखन को प्रार्थना किया कि लखन भईया तू थोड़ी मेरी साहता करना कभी जरुवत पड़ेगी तो तेरी साहता के लिए मैं भी खड़ी होंगी लक्षमन जी ने कहा कि जो आज्यामा और फिर लक्षमन भहिया दोड़ कर भगवान के चरणों में गिर गए माहराज रक्षमा भगवान एकदम घबरा गए कि लखन क्या हुआ और जैसे ही लक्षमन को उठाने के लिए भगवान जुके हैं उसी समय सी आज उने भगवान के गले में वरमाला डाल दिया बोल ये वैदेही मातु कीजे जलक पुरधाम कीजे सिय जय माल राम और बेली सिय जय माल राम और बेली सिय जय माल राम और बेली गावन ही छवी अवलो की सहेली गावन ही छवी अवलो की सहेली सिय आज ने भगवान के गले में वरमाला डाली और सिय आज प्रशन सब को आनन्द हुआ और लेकिन अब सिता जी भगवान कोई चरन को नहीं चू रही थी उसमें जरा सिता जी गबरा रही थी किसी ने कहा कि अब ये तो तेरे पती हो गए अब क्या दिक्कत है पाउं चूना चाहिए प्रणाम करना चाहिए सिता जी ने सुना था न सक्षियों से कि जब आ रहें थे प्रभू तो मार्ग में पत्थर की सिला इनके चरनों से लगी तो उसमें एक इस्तरी प्रगट हो गई थी तो सिता जी को डर लग रहा है कि हमने आत में अंगुठी पहनी है कहीं ऐसा न हो कि उसमें से जो पत्थर के नगए वो टच हो जाए और उसमें को इस्तरी प्रगट हो जाए क्या बरोसा सिता जी को डर लग रहा है गौतम तिये गती सुरती करी नहीं परसत पगवान लेकिन बाद में सक्षियों ने समझाया तो सिताजी भगवान को प्रणाम कर लेती है